हेलो बच्चों, आइए स्टार्ट कर रहे हैं अपनी डाउट सीरीज का पार्ट टू क्लास ट्वेल्थ की Applied Maths के साथ। दो डाउट्स आए हैं छोटे छोटे। क्या है? Rupees hundred share of a company are sold at a discount of rupees twenty. एक कंपनी का सौ रुपए वाला शेयर बीस रुपए के डिस्काउंट पे बिक रहा है, यानी कितने में बिक रहा है वो? एक कंपनी का सौ रुपए वाला शेयर अस्सी रुपए में बिक रहा है, सौ की चीज बीस के डिस्काउंट पे। आगे, if the return on investment is fifteen percent, अगर इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न जो है पंद्रह परसेंट की है, find the rate of dividend declared. तो हमको बताना है डिविडेंड का रेट क्या है, यानी कंपनी ने कितना परसेंट डिविडेंड बांटा है। पहले इस बात को समझते हैं सर, रेट ऑफ रिटर्न क्या है। बेसिकली मैं अगर कोई चीज खरीद रहा हूँ, लेट से मैंने ये शेयर खरीदा अस्सी रुपए का और इस पे मेरे को कंपनी की तरफ से डिविडेंड मिला, डिविडेंड यानी प्रॉफिट मिला, तो वो मेरा क्या होगा, रेट ऑफ रिटर्न होगा। I hope पहला पॉइंट क्लियर हो। सेकंड थिंग, अब जिसका ये कंपनी का शेयर है सौ की चीज बीस के डिस्काउंट पे यानी एट्टी में बिक रही है, और मेरे को बोल दिया कि रिटर्न इन्वेस्टमेंट, यानी अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बोलूं प्रॉफिट कितना हो रहा है, पंद्रह परसेंट का। अब मेरे को कॉमन सेंस से बताओ, मैं आपको एक छोटा सा टास्क देता हूं। मान लो मैंने अस्सी रुपए की चीज खरीदी और दस परसेंट का फायदा हो गया, कितने का? दस परसेंट का। मेरे को कैलकुलेट करके बताओ कितने रुपए का फायदा हुआ। आप झट से बोलोगे सर दस परसेंट यानी आठ रुपए, राइट? इजी था, निकाल दिया। अब बस दस परसेंट की जगह यहाँ क्वेश्चन ने पंद्रह परसेंट कर दिया, और क्या करा? तो खुद बताओ कितने का प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट यानी डिविडेंड, कंपनी ने कितने का डिविडेंड डिक्लेयर करा तभी तो प्रॉफिट हुआ होगा। तो कितने का हो जाएगा, एट्टी का fifteen percent, that is rupees twelve. यानी अस्सी का शेयर खरीदा और बारह रुपए का डिविडेंड मेरे को मिल गया, बारह रुपए का डिविडेंड मिल गया। अब रेट ऑफ डिविडेंड निकालना है कि कंपनी ने कितने का डिविडेंड डिक्लेयर करा था, रेट ऑफ डिविडेंड, तो वो कैसे निकालते हैं, ध्यान से सुन लो। फॉर्मूला सिंपल से है, डिविडेंड अपॉन में फेस वैल्यू। फेस वैल्यू का मतलब होता है ये शेयर की एक्चुअल वर्थ कितनी है, भाई ये शेयर है कितने का, सौ रुपए का है ना। अगर कंपनी डिविडेंड बोलती है दस परसेंट तो वो सौ रुपए के अकॉर्डिंग देगी, उसको मतलब नहीं है कितने का बिक रहा है मार्केट में, ठीक है। अगर कंपनी ने बोला बीस परसेंट तो सौ का बीस परसेंट मिलेगा। तो क्या होता है रेट ऑफ डिविडेंड का formula, dividend upon face value into hundred. कितने का डिविडेंड मिला, बारह रुपए, हाँ कितने का माल, सौ का, इंटू हंड्रेड परसेंट, यानी कितना हो गया बारह परसेंट। बस ये छोटा सा पॉइंट था।
स्टूडेंट्स मेरे दिमाग में अभी एक पॉइंट आया, क्यों ना मैं एक फॉर्मूला बना दूं। आ, उसका एक रीज़न है। अगला जो क्वेश्चन मैं डाउट में लेने वाला हूँ वो आपको फॉर्मूले से थोड़ा ज़्यादा बेटर समझ आएगा, ताकि कोई बच्चा ऐसा है जिसको प्रॉब्लम आ रही है, जो क्वेश्चन में अटक जाता है बार बार, तो फॉर्मूला लगाए क्वेश्चन हो जाए। तो मैं पहले कुछ फॉर्मूला लिख देता हूँ। फॉर्मूला क्या है, पहले रेट ऑफ रिटर्न का फॉर्मूला हम ले लेते हैं। क्या हो जाएगा मेरा प्रॉफिट ऑन सेल, अगर आपने मान लो शेयर बेचा और उस पर आपको कोई प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट ऑन सेल, मान लो आपने एक शेयर खरीदा था अस्सी का और उसे बेच दिया नब्बे में, यानी दस रुपए का प्रॉफिट कमा रहे हो, तो उसे ले लो profit on sale plus dividend receive. और आपको मान लो कोई डिविडेंड भी मिल रहा है, मान लो जैसा अभी हमने क्या करा, अस्सी का शेयर दस, नब्बे पे बेच दिया, यानी दस का फायदा हुआ, ठीक है, और इस पे मेरे को डिविडेंड मिला था बीस रुपए, कितना, बीस रुपए, राइट। तो अल्टीमेट प्रॉफिट कितने का हुआ मेरे को, तीस रुपए का। अल्टीमेट प्रॉफिट तीस का, दस का बेचने में बीस का डिविडेंड, डिविडेंड रिसीव अपॉन में परचेज प्राइस कितने में खरीदा था मैंने, इंटू हंड्रेड। अब मान लो सर मैंने शेयर बेचा ही नहीं, मेरे को तो सिर्फ डिविडेंड मिल रहा है, या शेयर यहाँ पे जैसा यहाँ पर शेयर बिकने की बात नहीं हुई कि ये शेयर बेच दिया गया, राइट, तो क्या होगा फिर, क्या दिक्कत है, फिर तो इसको आप जीरो लेके चलना, भाई प्रॉफिट है ही नहीं, इसको काउंट मत करना, खत्म कहानी। जैसे यहाँ शेयर बिका नहीं, अस्सी का शेयर पर क्या से रीसेल करा, नो। अब ये मैंने क्यों बताया नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। A company declared a dividend of 14%. एक कंपनी क्या कर रही है, 14% का डिविडेंड डिक्लेयर कर रही है। Find the market value of rupees 50 share. पचास रुपए वाले शेयर की मार्केट वैल्यू निकालनी है। If the rate of return is 10%, अगर रेट ऑफ रिटर्न 10% है, पहले नॉर्मल समझते हैं। ये फिफ्टी रुपीज क्या हुआ, ये फिफ्टी हो गया face value. Find the market value of rupees fifty share, face value. और कंपनी कितना डिविडेंड दे रही है, 14%। तो कॉमन सेंस से बताओ कंपनी ने कितना डिविडेंड दिया। सिंपल है, आप इतने तो खुद ही निकाल सकते हो। पचास का शेयर है, चौदह परसेंट डिविडेंड, तो fifty into fourteen by hundred, सात रुपये आ जाएगा, राइट। जिसको कंफ्यूजन है वो ये फॉर्मूला भी लगा सकता है, उससे भी आ जाएगा अगर आप रख के देखो वैल्यू। एनीवेज सात रुपये। अब कहते हैं रेट ऑफ रिटर्न टेन परसेंट है, यानी जो भी इसको खरीद रहा है उसको दस परसेंट का फायदा हो रहा है। अब एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, दस परसेंट का फायदा यानी जितने का वो खरीद रहा है उससे दस परसेंट की उसको कमाई आ रही है। अब खुद सोच के बताओ कमाई कितने की है? सात रुपए की, राइट, सात रुपए की है। सात किसका दस परसेंट होता है? सत्तर का। कुछ बच्चों से बात समझ आ गई होगी, कुछ को नहीं आई होगी, उसके लिए फॉर्मूला लगा लो। क्या रेट ऑफ रिटर्न का फॉर्मूला क्या है? अभी बताया मैंने। क्या प्रॉफिट ऑन सेल, इसे बेच रहे हो? नहीं, नहीं बेच रहे ना। Profit on sale plus dividend declare plus dividend receive, कहां गया ये रहा डिविडेंड रिसीव। क्या डिविडेंड मिल रहा है? हाँ। कितने का? सात रुपए का। अपॉन में कॉस्ट, कितने की कॉस्ट है, यानी परचेज प्राइस कितने का है पता ही नहीं, परचेज प्राइस पता ही नहीं, इंटू हंड्रेड। और कितना परसेंट रेट ऑफ रिटर्न है? दस परसेंट। तो करो सॉल्व, परचेज प्राइस क्या हो जाएगा? Seven by ten into hundred, that is सत्तर। आई होप आपको क्लियर हो। अगर ये क्लियर नहीं है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ कि सर क्लियर नहीं है, ताकि अगली बार मैं आपको और भी बेटर वे से इसे समझा सकूं।